इंडियन मेडिकल एसोसेशन और किंग्स्वे होस्पिटल 14 नवंबर को वर्ल डाइबेटिस डे मनाएगा ऐसी जानकारी किंग्स्वे अस्पताल में आयोजित पत्र परिश्द में दी गई इस दिन विभिन नकारीकरम आयोजित कर डाइबेटिस के बारे में जनजागरूति की जाएगी 14 नवंबर को विश्व मदु में हदीवस है डॉक्टर फेडरिक पेंटरिक ने इंसुलिन की खोच की थी इस साल इंसुलिन के खोच के सौ वर्ष पूरे हो रहे है इस सुपलक्ष में किंग्स्व अस्पताल और इंडियन मेडिकल एस्सोसियेशन वरा वर्ल्ड डाइबेटिस डे मनाया जा रहा है इस दोरान इंसुलिन पर जनजागरूति की जाएगी मरीजों को इंसुलिन के बारे में अवेर किया जाएगा साथ ही डॉक्टरों को पेरा मेडिकल स्टाफ को इंसुलिन के अलग-अलग प्रकार बताये जाएगे वही अन्य डॉक्टरों को डाइबेटिस के कई प्रकार के बारे में भी जानकरी दी जाएगी साथ ही साइकल रेली का भी वर्ल्ड डाइबेटिस डे पर आयोजन किया जाएगा ऐसी जानकरी किंग्स पेस्पताल में आयोजित पत्र परिशद में दी गई चरदा नोवेंबर को जागूतिक मधुमे है दीवस है जिसको हम वर्ल डाइबेटिस डे बोलते हैं इस दिन डॉक्टर फेडरिक बेंटिंग इनका बर्ड़ दे है डॉक्टर फेडरिक बेंटिंग ने इंशुलिन की खोच की है 1921 में इन्शुलिन की खोच डॉक्टर फेडरिक बेंटिंग, चार्ल्स बेस्ट, जॉन मैकलियोर्ड और जेवी कॉल इप ये चार लोगों ने किया था उसमें फेडरिक बेंटिंग ने लीड काम किया था इसलिए ये चारों को नोबल प्राइज मिला है उनी की याद में 14 नोवेंबर, World Diabetes Day करके All Over World Celebrate किया जाता है और इस दिन, इस साल, इन्शुलिन के 100 साल डिस्कवरी के पूरे होने की वज़े से हम लोगों ने पूरा थीम इन्शुलिन बेस्ट रखा है और पेशेंट्स में Awareness क्रियेट करना, Physicians को इन्शुलिन के बारे में जादा से जादा जानकारी देना और पेरामेडिकल स्टाफ को भी इन्शुलिन के बारे में जादा से जादा जानकारी देना ये हमारा मकसद है CME में हम डाइबिटीज के अलग-अलग टॉपिक ले डिसकस करने वाले है जिसमें हम बेजल इंशुलिन थेरेपी बोलस इंशुलिन थेरेपी टाइम इन रेंज ग्लुकोस कंट्रोल ग्लाइस्टिनिक वेरियाबिलिटी ऐसे अलग-अलग इंपॉर्टन टॉपिक्स डिसक लाइब के थ्रूपिक लिए टूपिक लोगों को इंशुलिन अप्डेट के बारे में बहुत सारी जानकारी प्राप्तों वाल डाइबिटीज का थीम यह कि अवर प्लेज विल बी तूपिक टूपिक्टमें अवेलेबर एक्सेशिबल अवेलेबर तो एवरीबरी इन इस वे वेल चिर्वे है एक्सेशिएग जया है उंवेलेबर के लिए टूपिक भी सेव इंवेला और्व सेpir